Hello friends, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है मेरे चैनल का टारगेट ये चल रहा है कि मैं कर रहा हूँ जम्मू को एक्सप्लोर। और मैंने जैसा कि पिछली वीडियो में बताया था कि मेरा फ़िलहाल टारगेट है कि मैं अपने जम्मू के जो टेम्पल्स हैं उनको कवर कर रहा हूँ, because Jammu को जाना ही जाता है the city of temple के नाम से। फ़िलहाल इतने टेम्पल्स हैं यहाँ पे कि मैं चाहे जितने भी कवर कर लूँ उतने ही कम है, मुझसे जितना हो सके मैं उतने कवर करूँ। सो इसी के चलते मैं आज आपको लेके जा रहा हूँ अपने जम्मू सिटी का one of the most famous temple Raghunath mandir. बाकी मैं आपको वहाँ पे पहुँच के दिखाता हूँ मंदिर को, कितना खूबसूरत वो मंदिर है हमारा। सो फ़िलहाल अभी चलते हैं। तो गाइस, जब भी आप घर से बाहर निकले तो हमेशा हेलमेट पहन के निकले, जैसे हम लोगों ने पहन लिया। तो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको लेके आ गया हूँ raghunath mandir. ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हो ये पूरे raghunath mandir की जो पूरी मार्केट है, आपको यहाँ से हर एक चीज़ मिल जाएगी। और फिलहाल ये रोड चलती रहती है यहाँ पे। और ये है मंदिर की एंट्रेंस, ये पीछे मंदिर की एंट्रेंस है। तो अभी मैं आपको ले चलता हूँ मंदिर के अंदर, करवाता हूँ आपको मैं दर्शन। फ्रेंड्स, ये है मंदिर की एंट्रेंस। अभी फ़िलहाल अंदर जाते हैं हम। और ये यहाँ पे चेकिंग का पूरा साधन है, सब कुछ चेक होगा आपका। और फिर आगे यहाँ से पूरी एंट्रेंस है मंदिर के आगे से।
सियावर रामचंद्र भगवान की, लक्ष्मण जती की, सीता मैया की।
भरत शत्रुघ्न महाराज की।
सो फ्रेंड्स, ये मेरा फर्स्ट टाइम विज़िट था raghunath mandir पे। तो अंदर मैंने यहाँ पे अंदर है एक बहुत बड़ा शिवलिंग, चलो मैं दिखाता हूँ आपको भी। आप जो ये मेरे पीछे देख रहे हो ये श्री शालिग्राम जी, ये यहाँ पे टोटल मंदिर पे हैं 12। फ्रेंड्स, raghunath mandir से होके मैं आ गया हूँ आपको ये वाले पुराने टेंपल पे लेके। आप पूछोगे कि ये कौन सा टेंपल है, तो ये बलराम जी का मंदिर है और ये काफ़ी पुराना, 200 साल पुराना, पंडित जी ने मुझे बताया कि 200 साल पुराना ये मंदिर है। और फ़िलहाल ये मतलब पूरे इंडिया में एक तो है वृंदावन में और दूसरा है हमारे जम्मू में। बाकी मैं थोड़ी आपको क्लिप दिखाता हूँ मंदिर की और बाकी पंडित जी से भी बात करेंगे और पूछेंगे कि क्या अहमियत है इस मंदिर की। फ्रेंड्स, ये है वो मंदिर, आप देख सकते हो, मुझे काफ़ी पुराना लग रहा है ये, 200 साल पुराना। हाँ, इसके थोड़ा देख के तो लग तो रहा है कि 200 साल हो सकता है,
पक्का एक ही होगा।
हाँ एक ही होगा जिस हिसाब का ये इतना पुराना मुझे दिख रहा है ना। दर्शन करने के बाद अब फ़िलहाल हम करते हैं पंडित जी से बात, पूछते हैं इस मतलब मंदिर की क्या अहमियत क्या है।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
ये भगवान बलराम जी का मंदिर है। इसके साथ में रेवती महारानी जी हैं, इनके धर्मपत्नी जी। 200 साल से भी अधिक पुराना मंदिर है। ये धर्मा ट्रस्ट का मंदिर है। हमारे राजा महाराजों ने ये मंदिर बनवाया था। इस मंदिर की क्या मान्यता कि जिसको भी काल सर्प योग दोष होता है, वह लोग जहाँ पे आते हैं परिक्रमा करते हैं, उससे काल सर्प योग का निवारण होता है। क्योंकि ये शेषनाग अवतार भगवान बलराम जी हैं, क्योंकि कृष्ण भगवान के बड़े भाई हैं भगवान बलराम जी। और जिनको भी, जिन बच्चियों की शादियों में या बच्चों की शादियों में विघ्न आते हैं, वह लोग भी जहाँ पे आते हैं और जहाँ पे आके इन भगवान बलराम जी को भाई बनाते हैं, राखी बांधते हैं, तो उससे संजोग खुलते हैं। काफ़ी से लोग आते हैं जहाँ पे आकर के राखी वगैरह बांधते हैं। कहने का मतलब यह है कि इनका जो जन्म है वो रक्षाबंधन के दिन हुआ था, इसीलिए भगवान बलराम जी को राखी बांधी जाती है। और ये बहुत ही प्राचीन मंदिर है। हमारे पूरे भारतवर्ष में कहा जाता है कि दो ही मंदिर है, एक वृंदावन में, एक जहाँ हमारे जम्मू में जो हमारे राजा महाराजों ने बनाया वो मंदिर भगवान बलराम जी का और उनकी धर्मपत्नी जिस रेवती महारानी जी का।
ठीक है भाई।
जय।
फ्रेंड्स अभी मैं जा रहा था घर पे वापस और मुझे मिले हैं रास्ते में हमारे रवि भाई। तो रवि भाई क्या पिलाओगे अभी आप बता दो।
जो पियोगे वो पी लेना यार।
तो रवि भाई पिला दो आप मुझे मौसमी का जूस बना दो यार।
जूस बना।
तो अभी फ़िलहाल फ्रेंड्स मैं पीने वाला हूँ मौसमी का जूस, सिर दर्द हो रही है तो उसी का कारण। बाकी मिलता हूँ मैं आपको घर पहुँच के। देख लो आप, हमारा एम्स भी जल्दी रेडी हो जाएगा, अगले साल तक कह रहे हैं कि अगले साल तक ये रेडी हो जाएगा। फ्रेंड्स मैं पहुंच चुका हूं फ़िलहाल अभी घर, और अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जाके मेरी वीडियो को लाइक करो, और अगर मेरे चैनल पे कोई नया आया हुआ है तो मेरे आने वाले ब्लॉग्स, अभी फ़िलहाल मैं काफ़ी जगह जाने वाला हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो अगर कोई नया आया हुआ है। बाकी मैं मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।